Hello everyone, welcome to our YouTube channel Technical Society. तो आपने देखा होगा कि हमने पहले सिलेबस कवर कर लिया कि हम फंडामेंटल में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, आप पहले वीडियो में देख सकते हैं। देन उसके बाद आज हमारा ये नेक्स्ट वीडियो है, इसमें हम देखने वाले हैं व्हाट इज computer. ठीक है, computer क्या होता है, computer क्या होता है इसका डेफिनेशन देखने से पहले हम ये देख लेते हैं कि जो computer वर्ड है वो कहाँ से आया है। तो computer वर्ड आया है ग्रीक वर्ड कंप्यूटर से। अब computer का इंग्लिश मतलब क्या होता है, टू कैलकुलेट। ठीक है, कोई भी चीज को कैलकुलेट करना, कहाँ से आया है computer. ठीक है, तो ये ग्रीक वर्ड है computer. अब देन उसके बाद हम डेफिनेशन देखते हैं computer का कि computer का बेसिक डेफिनेशन हम अगर एग्जाम में आया तो क्या लिखना है। A computer is a electronic device that can perform an arithmetic and logical operation at a very high speed. तो जो computer है वो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशन बहुत हाई स्पीड पे परफॉर्म करता है। ये सबसे बेसिक डेफिनेशन है। ठीक है, बहुत सिंपल डेफिनेशन है, इतना सिंपल आपको कहीं नहीं मिलेगा। अब जो computer है वो दो ऑपरेशन को बहुत हाई स्पीड पे परफॉर्म करता है, पहला हो गया अर्थमेटिक, दूसरा हो गया लॉजिकल। अब अर्थमेटिक ऑपरेशन क्या होता है, लॉजिकल ऑपरेशन क्या होता है, इन दोनों को हम देखते हैं बिल्कुल डिटेल में। Arithmetic operation are perform on number. ठीक है, जो अर्थमेटिक ऑपरेशन होता है वो नंबर के ऊपर परफॉर्म होता है, जैसे एडिशन हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, डिवीजन हो गया। लेकिन वहीं पे जो लॉजिकल ऑपरेशन होता है वो कैसे परफॉर्म होता है, we compare two और मोर वैल्यू। जैसे कि हम दो या दो से ज्यादा वैल्यू को कंपेयर करते हैं और उनके बेस पे हम डिसाइड करते हैं कि हमें आउटपुट क्या मिलना चाहिए। Based on whether the comparison is true और false it will give us output. ठीक है, दो नंबर को या दो वैल्यू को आपने क्या किया, कंपेयर किया, देन उसके बेस पे हम डिसाइड करेंगे अगर ये ट्रू होता है तो हमें आउटपुट क्या मिलना चाहिए, अगर ये फॉल्स होता है तो आउटपुट क्या मिलना चाहिए। मतलब ये लॉजिकल ऑपरेशन है। ठीक है, तो आइए एक हम लॉजिकल ऑपरेशन का बहुत ही सिंपल सा एक प्रोग्राम हम देख लेते हैं, जैसे कि ये computer प्रोग्राम है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, if x equal to equal to y, अगर x की वैल्यू y के इक्वल हुआ तो प्रिंट कर देना x प्लस वाई। ठीक है, मान लो x इक्वल टू टू है, y इक्वल टू टू है, तो अगर ये दोनों इक्वल है, x भी इक्वल है, y भी इक्वल है, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे क्या प्रिंट हो जाना चाहिए, फोर। अगर x equal to equal to y नहीं है तो प्रिंट कर देना x माइनस वाई को। अब आइए यहाँ पे हम देखते हैं, मान लीजिए if x equal to two, y equal to two, then print क्या हो जाएगा, फोर, क्योंकि ये कंडीशन सही होगी, टू इक्वल टू टू, देन वहां पे प्रिंट हो जाएगा टू प्लस टू। लेकिन वही जब ये कंडीशन जब फॉल्स हो जाएगी, जब x इक्वल टू टू हो गया, y इक्वल टू वन हो गया, देन हमारा प्रिंट हो जाएगा two minus one, two minus one कितना हो जाएगा वन, ठीक है। तो अब आते हैं हम computer के जो नेक्स्ट डेफिनेशन है उसे हम देखते हैं कि क्या है। A computer is also called a data processor because it process the data. तो जो computer होता है उसको हम डाटा प्रोसेसर भी कहते हैं क्योंकि ये डाटा को क्या करता है, प्रोसेस करता है। अब डाटा प्रोसेसिंग का मतलब क्या होता है, आइए समझ लेते हैं डिटेल में। तो डाटा प्रोसेसिंग हम देखने वाले हैं। The activity of processing data by a computer is known as data processing. अब जो डाटा का प्रोसेस करने का एक्टिविटी होता है computer के द्वारा, उसे हम बोलते हैं डाटा प्रोसेसिंग। अब डाटा प्रोसेसिंग कैसे होता है आइए वो देखते हैं। सबसे पहले डाटा क्या होता है ये आप जान लीजिए। तो डाटा होता है रॉ फैक्ट या collection of number and character store on somewhere in a computer hard disk, ठीक है। रॉ फैक्ट हो गया, फिगर हो गया, उसको हम बोलते हैं डाटा। जैसे मान लीजिए आदित्य है, ठीक है, तो अब आदित्य कोई प्लेस का भी नाम हो सकता है, कोई पर्सन का भी नाम हो सकता है, कोई जानवर का भी नाम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, हमें ज्यादा उसके बारे में पता नहीं है। तो वो, वो क्या हुआ, वो डाटा हुआ, ठीक है। कोई भी एम्प्लॉय है उसके जुड़ी हुई जितनी भी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, उससे जुड़े हुए जितनी भी चीजें हैं उनको मैं कहीं पे स्टोर करता हूँ तो वो डाटा हो गया। जैसे एम्प्लॉय नेम हो गया, एम्प्लॉय आईडी हो गया, एम्प्लॉय का फोन नंबर हो गया, एम्प्लॉय का ईमेल आईडी हो गया, ये सारी चीजों को जहाँ पे हम एक जगह पे रखते हैं उसको हम डाटाबेस बोलते हैं, ठीक है। और ये सब क्या हो गए, डाटा हो गए। अब डाटा को जहाँ पे रखते हैं उनको, उसको क्या हम बोलते हैं, डाटाबेस बोलते हैं। अब ये जो डाटा है इसको हमने कहाँ पे स्टोर किया, मेमोरी में, ठीक है। अब हम ये देख रहे हैं कि computer पे ये कैसे प्रोसेस होता है, ठीक है। तो डाटा को हमने स्टोर किया मेमोरी में, कौन सी मेमोरी में, मेन मेमोरी में, ठीक है। मेन मेमोरी क्या हो गया, रैम हो गया, रैंडम एक्सेस मेमोरी। देन उसके बाद हमने मेन मेमोरी में डाटा को स्टोर कर लिया। देन उसके बाद हम प्रोसेस करने वाले हैं, ठीक है। डाटा के ऊपर हम कुछ एक्शन परफॉर्म करेंगे। देन कुछ एक्शन परफॉर्म करने के बाद हमें क्या मिल जाएगा, इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो जो डाटा होता है वो जब प्रोसेस होता है उसके बाद जो हमें मिलता है उसको हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो जो प्रोसेस डा-, डाटा होता है उसको हम इंफॉर्मेशन बोलते हैं। Information is also known as process data, ठीक है। तो ये चीजें आई होप आपको क्लियर हो गई होंगी। तो सब, तो सबसे पहले हमने computer का बेसिक डेफिनेशन देखा कि अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन को बहुत हाई स्पीड पे परफॉर्म करता है, ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है। अब फिर हमने देखा अर्थमेटिक ऑपरेशन क्या होता है, फिर हमने देखा लॉजिकल ऑपरेशन क्या होता है जो लॉजिक पे काम करे, ठीक है। उसके बाद हमने एग्जाम्पल भी देखा, देखा, फिर उसके बाद हमने देखा डाटा प्रोसेसिंग क्या होती है, उसके बाद इंफॉर्मेशन क्या होता है, डाटा क्या होता है। इसको और आपको डिटेल में जानना है, बिल्कुल डीप में जानी है तो एक वीडियो है इस चैनल पे, आप जाइए हमारे, हमारे वीडियो में चेक कीजिए, आपको डाटा एंड इंफॉर्मेशन की वीडियो मिल जाएगी, what is data what is information, उसको आप देख सकते हैं और वहां से अब आप ज्यादा जानकारी ले सकते हैं। देन उसके बाद हम चलते हैं, अब देखते हैं A computer system is divided into four component. जो computer सिस्टम है वो चार कंपोनेंट में डिवाइड होता है। पहला हो गया hardware, operating system, then application programs और यूजर। अब जो सबसे ऊपर होता है वो क्या होता है, यूजर, ठीक है। यूजर किससे इंटरेक्ट करता है, वेब ब्राउजर से, ठीक है, एप्लीकेशन प्रोग्राम से। देन एप्लीकेशन प्रोग्राम कहाँ पे जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के पास, और, और ऑपरेटिंग सिस्टम इंटरेक्ट करता है computer हार्डवेयर से। अब इसको हम समझते हैं बहुत ही सिंपल एग्जांपल से। मान लीजिए आप अपने computer में आ, गेम खेल रहे हैं या आपने म्यूजिक चलाया, ठीक है, तो म्यूजिक आपने चलाया, ठीक है, तो आपने म्यूजिक कौन एप्लीकेशन में चलाया, कोई भी आपने एक एप्लीकेशन में म्यूजिक ऑन किया तो वो जो एप्लीकेशन है उसको हम बोलते हैं एप्लीकेशन प्रोग्राम, ठीक है। तो उसके बाद जैसे आपने म्यूजिक चलाया तो वो जो एप्लीकेशन है वो डायरेक्ट स्पीकर को एक्सेस नहीं कर सकता, ठीक है। स्पीकर क्या है, एक हार्डवेयर है, उसको डायरेक्ट ये एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो ये जो हमारा एप्लीकेशन है ये कहाँ पे जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के पास जाता है। अब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है कि जो विंडो है हमारा, यहाँ पे अभी ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा क्या है, विंडो है, ठीक है। तो उसके पास उसका रिक्वेस्ट विंडो के पास जाएगा, देन विंडो वहां से क्या करेगा, उसको परमिशन देगा, फिर जाके हम स्पीकर को एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। तो जो यूजर है और जो हार्डवेयर है, इन दोनों के बीच में जो मेन रोल प्ले कर रहा उसका नाम है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो हम डेफिनेशन में भी अभी देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं computer सिस्टम में जो ये तीन चीजें, चार चीजें होती हैं, कंपोनेंट जो चार हैं, इनके बारे में हम जान लेते हैं। The hardware consist of the central processing unit CPU. तो हार्डवेयर में क्या क्या आता है, सीपीयू आ गया, मेमोरी आ गया, then input and output device आ गया, ठीक है। और ये सब क्या काम करते हैं, हमारी क्या हेल्प करते हैं, कोई भी कंप्यूटेशन करने में ये सब बहुत ज़्यादा हमारी हेल्प करते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा कि जो हमारा हार्डवेयर में होता है वो हो गया सीपीयू हो गया, इनपुट आउटपुट डिवाइस हो गया, मेमोरी हो गया, ठीक है। देन अब हम देखने वाले वाले हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। तो operating system is a system software, ठीक है। जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, which act as a interface between a computer hardware and the user, ठीक है। तो ये क्या करता है कि यूजर और computer हार्डवेयर के बीच में इंटरफेस जैसा ये काम करता है। मतलब कि जो यूजर है उसको इंटरेक्ट करना है अगर computer के हार्डवेयर से, तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बीच में बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले करता है। जैसे आपको एक्सेस करना है कैमरा, तो आप डायरेक्ट कैमरा के लिए कोई भी आप प्रोग्राम नहीं लिख पाएंगे क्योंकि वो तो हार्डवेयर है। तो आप क्या करेंगे कि आप सबसे पहले आप प्रोग्राम लिखते हैं जो वो जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम के पास, देन ऑपरेटिंग सिस्टम जब उसे परमिशन देता है वो फिर जाके कैमरा के पास जाता है और कैमरा जाके हमें ओपन होके मिलता है। तो इसे हम बाद में डिटेल में भी देखने वाले हैं। देन उसके बाद हमारा आता है एप्लीकेशन प्रोग्राम। अब एप्लीकेशन प्रोग्राम में आपका आ जाएगा वेब ब्राउजर क्या होता है, कंपाइलर हो गया, ठीक है, स्प्रेड शीट हो गया, ये सब एप्लीकेशन प्रोग्राम है। जो थर्ड जैसे आपका नोट पैड हो गया या आपका वर्ड वर्ड हो गया या माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट हो गया, ये सारी चीज़ें क्या है, एप्लीकेशन प्रोग्राम है, ठीक है। और फिर ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है कि ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है। देन उसके बाद हार्डवेयर आपको पता चल गया। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा computer का जो डेफिनेशन है वो क्या होता है, डाटा क्या होता है, इंफॉर्मेशन क्या होता है, प्रोसेस डाटा क्या होता है। देन उसके बाद हमने देखा कि computer के कंपोनेंट कौन-कौन होते हैं, फिर उनको भी थोड़ा बहुत हमने डिस्क्राइब किया, वो भी आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए ताकि हम और ज़्यादा इसे इम्प्रूव कर पाए। Thank you so much.